Himachal Pradesh सरकार के खिलाफ डॉक्टर विरोध पर उतर आए हैं। सरकार के नए भर्ती हो रहे डॉक्टरों का NPA बंद करने का निर्णय लिया है, जिसका डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। आज प्रदेश भर के अस्पतालों में डॉक्टर ने 9:30 बजे से 11 बजे तक पेन डाउन स्ट्राइक की, जिसके चलते मरीजों को भी परेशानी उठानी पड़ी। हालांकि इस दौरान आपातकालीन सेवाएं बाधित नहीं हुई, लेकिन OPD में मरीजों को डॉक्टरों का लंबा इंतजार करना पड़ा। मरीज सुबह से डॉक्टर के इंतजार में बैठे नजर आए।
और यहाँ की सेंट्रल स्टूडेंट जो एसोसिएशन है उसका मैं प्रेसिडेंट।
जी, आज आपके द्वारा यहाँ पेन डाउन स्ट्राइक की गई है, क्या मुद्दा है?
जी, जैसे कि हमारी जॉइंट एक्शन कमेटी ने जो निर्णय लिया है कि जब तक नोटिफिकेशन वापस नहीं होती है हमारे रेजिडेंट्स और अन्य जो हमारे मेडिकल ऑफिसर्स हैं वो पेन डाउन स्ट्राइक पे रहेंगे और जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं वो इनका समर्थन करेंगे।
आपकी
हमारी चर्चा हुई है और कहीं ना कहीं हमें ये तक उनसे बात करके पता चला है कि ये उनके संज्ञान में ही नहीं था। जिसने भी ये निर्णय लिया है, किस लेवल पे क्या सोच कर लिया है, ये तो वही बेहतर जानते हैं, लेकिन हमारी सिर्फ इतनी डिमांड है कि इसे रिस्टोर किया जाए, क्योंकि ये हमारे जो आने वाले मेडिकल स्टूडेंट्स हैं अभी जो आगे अपॉइंट होंगे कुछ सालों में, उनका ये राइट है, उन्हें मिलना चाहिए। और जो कि सामान्य परिवार से यहाँ पर बहुत सारे हमारे डॉक्टर्स हैं जो आते हैं, तो ऑब्वियसली इस बात से उनके परिवार की आर्थिक स्थिति पे और वैसे भी उनके मनोबल पे भी बहुत इससे असर पड़ेगा।
कितने लोग हैं?
देखिए, 720 का बैच हिमाचल से हर साल निकलता है जो पास आउट होता है। अभी जो है 2017 बैच हमारा 17 बैच अभी पास आउट हुआ है, 18 हमारा इंटर्न है। अभी ये बैच आने वाले एक साल में इन्हें नियुक्तियाँ होनी हैं और उससे भी पहले जो 16 और 15 बैच है उनकी भी कुछ नियुक्तियाँ अभी बाकी हैं, तो वो सभी अफेक्ट होंगे जो रिसेंटली होंगे। और हमारा जो बैच है 2019 और उसके बाद के जो बैचेज़ हैं वो तो डेफिनेटली इससे अफेक्ट होंगे। तो आप मान के चलिए कितने सारे ऐसे लोग हैं, 720 एक साल में निकलते हैं, ऐसे करके आप मल्टीप्लाई करते जाइए कितने बैचेज ऐसे हैं जो इससे अफेक्ट होंगे और जिन्हें नुकसान होगा। बात है, जब तक नोटिफिकेशन वापस नहीं होती ये ऐसे ही चलता रहेगा। बाकी जो जॉइंट एक्शन कमेटी निर्णय लेगी उसके अनुसार और उसकी गाइडलाइन के ही अकॉर्डिंग हम बता सकेंगे कि आगे क्या करना है।
Doctor Harimohan Sharma, president resident doctor association IGMC Shimla. ये जैसा कि आप जानते हैं, हाल ही के दिनों में सरकार द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी की जाती है जिसमें कि जो नवनियुक्त चिकित्सक होंगे उनका नॉन प्रैक्टिस अलाउंस जो हमें दिया जाता था उसे बंद कर दिया गया है। हम इसी फैसले का कड़ा विरोध करते हैं जिसके प्रोटेस्ट में आज हम सब लोग यहाँ एकत्रित हुए हैं।
जी, इससे
डेफिनेटली हमने पूरा प्रयास किया है कि जो आम जनता है उसे किसी प्रकार की कोई हानि ना हो।
इसमें हमारी इमरजेंसी सर्विस चलती रहेगी, इमरजेंसी ओटीज़, लेबर रूम्स वो निरंतर रूप से काम करते रहेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं हम भी एक इंसान हैं, हमारी भी कुछ मजबूरियाँ होती है, कुछ डिमांड्स होती है, उसके लिए हमें जो है ये निर्णय लेना पड़ा कि 2 घंटे का पेन डाउन स्ट्राइक करेंगे, सॉरी 9:30 से 11, 1.5 घंटे का। तो और उसके बाद जैसे ही सरकार इस पर पुनर्विचार करेगी, और हमें पूरी आशा है जैसे ही हमारे मुख्यमंत्री जी प्रदेश से बाहर है, जैसे प्रदेश में आते हैं तो जो कि हमें हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने भी आश्वस्त किया है कि वो इस पर ज़रूर पुनर्विचार करेंगे, और इसी आशा के साथ जो है हम आज यहाँ पे खड़े हुए हैं।
एनपी का।
सीधा तौर पे एक तो हमारे फाइनेंशियल पे डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। अभी आप देखोगे Himachal Pradesh में जो भी कॉन्ट्रैक्ट पे हमारे डॉक्टर्स लगते हैं, सबसे पहली बात तो जॉब्स नहीं है। जिनको जॉब्स मिल भी रही है अभी उनको 40,000 के करीब सैलरी मिल रही है, जिसमें कि 8 से 9 हज़ार जो है NPA दिया जाता है। अगर वो भी आप काट दी जाए तो वो लगभग 33,000 और 30,000 के करीब पहुंच जाते हैं। 5.5 साल की इतनी कठिन परीक्षा पास करने के बाद अगर आप किसी डॉक्टर को ये बोले कि वो हार्ड एरिया में जाए और वो 30,000 या 25 से 30,000 पे कार्य करे, आप बताइए किस तरह इतनी महंगाई में कैसे वो अपने खर्चे, अपने परिवार को, कहीं ना कहीं डायरेक्टली उसके मनोबल पे असर पड़ेगा। वो अपने लिए और जगह संभावनाएं देखेगा। इससे जो अच्छे बच्चे होंगे, जिससे हमारे मेडिकल कॉलेज में सरकारी क्षेत्र में एक अच्छा ब्रेन काम कर रहा है, वो भी कहीं ना कहीं पलायन करेगा। डेफिनेटली सरकार को कोई ना कोई काम करने के लिए मिल जाएगा, 15,000 पे भी काम करने को तैयार हो जाएगा, जिस हिसाब से जो है डॉक्टर्स तैयार हो रहे हैं। लेकिन मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा सीधा आम जनता से जुड़ा हुआ है। कहीं ना कहीं क्वालिटी ऑफ सर्विसेज इससे हैम्पर होंगी और इसका खामियाजा जो आम जनता को भुगतना पड़ेगा आने वाले समय में।